हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने YouTube channel BIHAR BOARD STUDY POINT Prince sir पे। आज का हमारा व्याकरण का टॉपिक नंबर पंद्रह है, जिसका नाम है क्रिया। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पिछले क्लास में आप लोगों ने टॉपिक नंबर चौदह में सर्वनाम और टॉपिक नंबर तेरह में संज्ञा के बारे में पढ़ा था, उनके भेदों को काफ़ी अच्छे से समझा। तो आज के क्लास में हम क्रिया से संबंधित सारी बातों को जानेंगे कि क्रिया क्या होती है, इसके कितने भेद होते हैं और इसमें क्या-क्या होता है, एग्जाम्पल के साथ हर एक पॉइंट पे और काफ़ी सिंपल लैंग्वेज में समझेंगे। ठीक है, तो चलिए बिना टाइम गंवाए स्टार्ट करते हैं टॉपिक नंबर पंद्रह, जिसका नाम है क्रिया। ठीक है, सबसे पहले हम ये जानेंगे कि क्रिया क्या होती है। ठीक है, तो क्रिया आप लोग पहले से पढ़ रहे होंगे, संस्कृत में भी क्रिया होती है, ये तो हिंदी व्याकरण है तो क्रिया है ही। इंग्लिश में भी आप लोग पढ़ते हैं वर्ब, क्या पढ़ते हैं? वर्ब। तो वर्ब को ही क्रिया कहते हैं। अब इसका परिभाषा हमें देना है तो हम कहेंगे कि जिन शब्दों या पदों से यह पता चले कि कोई कार्य हो रहा है या किया जा रहा है, मतलब कोई शब्द है या कोई पद है, उनसे ये पता चलता है कि कोई कार्य जो है, कोई कार्य मतलब समझ रहे हैं, कोई काम हो रहा है या किया जा रहा है, उसे क्रिया कहते हैं। जैसे कि खाना, खाना भी एक प्रकार का कार्य है, इसलिए खाना क्रिया हो जाएगा। नाचना एक प्रकार का कार्य है, ये भी क्रिया है। तो इसी तरह खाना, नाचना, खेलना, पढ़ना, मारना, पीना, जाना, सोना, लिखना, जागना, रहना, गाना, दौड़ना आदि, ऐसे जितने भी शब्द आपको मिलते हैं, इनसे क्या बोध होता है कि कोई कार्य हो रहा है। ठीक है ना, तो ये होते हैं क्रिया। मतलब कि जिस शब्द के अर्थ में ज़्यादातर मतलब ना आ जाए तो वो क्रिया ही होता है। अब कोई ज़रूरी भी नहीं है, क्योंकि अगर आ जाए अपना तो अपना के लास्ट में ना होता है, लेकिन अपना क्रिया नहीं होता है। तो ये भी कोई हंड्रेड परसेंट नहीं कहा जा सकता है कि लास्ट में अगर ना हो तो क्रिया ही होगा, मतलब ज़्यादातर रहता है। तो ये हो गया क्रिया। अब कुछ इससे संबंधित कुछ नोट है, उसको समझ लेते हैं। इसका रूप लिंग, वचन एवं पुरुष के कारण से बदलते हैं। मतलब क्रिया के रूप में परिवर्तन होता है किसके चलते? लिंग के चलते। आगे हम लोग पढ़ेंगे लिंग, स्त्रीलिंग, पुल्लिंग, समझते हैं ना। वचन, एक वचन, द्विवचन, बहुवचन, ये भी पढ़ेंगे हम लोग। पुरुष, प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष, उत्तम पुरुष। तो इसी तरह लिंग, वचन और पुरुष के कारण क्रिया में बदलाव आ जाता है जगह जगह, अलग अलग जगह पे। दूसरा नोट है कि क्रिया हमें समय सीमा के बारे में संकेत देती है। किसके बारे में संकेत देती है? समय सीमा के बारे में। तीसरा है क्रिया के रूप के वजह से हमें यह पता चलता है कि कार्य वर्तमान में हुआ है, भूतकाल में हो चुका है या भविष्यत काल में होगा।
तो मतलब कहने का अर्थ है, काल जब हम लोग पढ़ेंगे, जिसको हम लोग टेंस कहते हैं, तो तीन गो टेंस होता है, present tense, past tense, future tense, यानी वर्तमान काल, भूतकाल और भविष्यत काल। तो कोई भी काम वर्तमान काल में यानी कि अभी हो रहा है या पहले हो चुका है या आने वाले समय में होगा, क्रिया के रूप से ही पता चलता है। जैसे कि मान लीजिए कहा जाए मैं खाना खा रहा हूं, इसका अर्थ है कि अभी ये काम हो रहा है, तो ये वर्तमान काल हो गया। मैं खाना खा चुका हूं, इसका अर्थ है कि आ, मैं खाना खा रहा था, यानी कि ये काम पहले हुआ है। और ये कहा जाए मैं खाना खा रहा हूंगा, यानी आने वाले समय की बात कर रहा है। तो क्रिया का रूप बदलने से काल का भी पता चलता है। क्रिया का निर्माण धातु से होता है। क्रिया का निर्माण किससे होता है? धातु से। अब धातु क्या होता है? आप धातु या धातु, साइंस वाला धातु या धातु मत समझिएगा, या धातु अलग चीज, अभी इसके बारे में बताएंगे, धातु और धातु के प्रकार भी, ठीक है ना। जब धातु में ना लगा दिया जाता है तब क्रिया बन जाती है। जैसे कि देखिए यहाँ पे खाना, तो इसमें पूछा जाएगा धातु क्या होगा, तो आप कहेंगे खा, उसमें ना लग गया तो वो खाना हो गया, क्रिया हो गया। नाचना, तो नाचना का धातु रूप क्या होगा? नाच। खेलना का धातु रूप क्या होगा? खेल। पढ़ना का पठ, मारना का मार, पीना का पी। तो ये सब धातु रूप होता है, समझ गए। अब चलिए समझते हैं अगला पॉइंट। उससे पहले क्रिया के कुछ उदाहरण दिए गए हैं, मतलब पूरे अनुवाद वाक्य के रूप में, उसको थोड़ा देख लेते हैं। राम खेल रहा है, तो इसमें खेल क्या है? क्रिया है। दो नंबर है मीरा नाच रही है, तो इसमें नाच क्या है? क्रिया है। अली किताब पढ़ रहा है, तो पढ़ क्रिया है। बाजार में बम फट गया है, तो फटना क्या हो गया? क्रिया हो गया। बच्चा पलंग से गिर गया है, तो गिरना क्या हो गया? क्रिया हो गया। तो ये हो गए क्रिया, उनसे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण नोट्स। अब हम लोग जानते हैं कि धातु क्या होता है और धातु कितने प्रकार के होते हैं और उनकी परिभाषाओं को समझते हैं। जैसा कि यहाँ पे आप देख रहे हैं, धातु जिस मूल रूप से क्रिया को बनाया जाता है, अभी बताया ना, क्रिया का निर्माण धातु से ही होता है, उसे धातु कहते हैं। यह क्रिया का ही एक रूप होता है। धातु को क्रिया का मूल रूप कहा जाता है। मूल रूप मतलब जहां से क्रिया का जन्म होता है तो वो होता है धातु। जैसे बोल, तो बोल में ना लगा दिए तो बोलना, पढ़ में पढ़ना, घूम में घूमना, लिखना, गाना, हंसना, देखना, जाना, खाना, बोलना, रोना, सब में ना लगा दिए तो धातु में तो क्रिया बन जाता है। अभी बताए ना ऊपर धातु के भेद। धातु देखिए चार प्रकार के होते हैं, ये देख रहे हैं ना, चार ठो है। पहला है मूल धातु, दूसरा है सामान्य धातु, तीसरा है व्युत्पन्न धातु और चौथा है यौगिक धातु। आइए चारों की परिभाषा को हम लोग एग्जाम्पल के साथ समझते हैं।
सबसे पहले हमारा आता है मूल धातु। कहेंगे मूल धातु किसी पर आश्रित न होकर स्वतंत्र होता है, उसे मूल धातु कहते हैं। मतलब ये किसी से मिलके नहीं बना होता है, इस पर किसी भी प्रकार का कोई किसी कोई दबाव नहीं होता, ये स्वतंत्र होता है, तो वो मूल धातु कहलाता है। जैसे खा, तो इसमें कुछ भी नहीं मिला है, सिंपल एकदम अपने पूरा पूरा मूल रूप में है। खा से खाना बन जाएगा, पढ़ से पढ़ना बन जाएगा, लिख से लिखना बन जाएगा, गा से गाना बन जाएगा, जा से जाना बन जाएगा, रो से रोना बन जाएगा। ये स्वतंत्र रूप से है। तो मूल धातु किसी पर आश्रित न होकर स्वतंत्र होती है। दूसरा है सामान्य धातु। धातु में जो ना प्रत्यय जोड़कर उसका सरल रूप बनाया जाता है, यानी कि धातु में हम ना जोड़ देते हैं तो वो सरल रूप बन गया क्रिया का, उसे सामान्य धातु कहते हैं। जैसे सो में लगा दीजिए ना तो सोना, समझ गए ना बात को, ना लगा देंगे बस सब में तो सोना, रोना, पढ़ना, बैठना, गाना, हंसना, देखना, ये सब आदि हो जाएगा। तीसरा है व्युत्पन्न धातु। सामान्य धातु में प्रत्यय लगाकर या किसी और कारण से जो परिवर्तन किए जाते हैं उसे व्युत्पन्न धातु कहते हैं। प्रत्यय देखिए, आगे टॉपिक में हम फिर पढ़ेंगे उपसर्ग प्रत्यय के बारे में, थोड़ा बता देते हैं कि जब किसी शब्द के अंत में कोई ऐसा शब्द, मतलब ऐसा वर्ण आकर जुड़ जाए, ऐसा शब्द आकर जुड़ जाए कि वो उसके अर्थ को बदल दे, तो उसे प्रत्यय कहते हैं। और उपसर्ग होता है जो किसी शब्द के शुरुआत में आकर के, शब्द के शुरुआत में आकर के उसके अर्थ में परिवर्तन कर देता है, तो वो उपसर्ग कहलाता है। समझ गए? तो प्रत्यय माने लास्ट में लगता है, उपसर्ग शुरू में लगता है। यहाँ पे प्रत्यय की बात दोनों जगह हो रही है, दो नंबर में भी और तीन नंबर में भी। तो यहाँ पे पढ़ना, तो पढ़ना का पढ़वाना, पढ़ना का पढ़वाना, तो ये हो गया व्युत्पन्न धातु। अगर इसका पूछा जाए कि मूल धातु क्या होगा तो कहेंगे पढ़, सामान्य धातु क्या होगा तो पढ़ना, और व्युत्पन्न धातु तो पढ़वाना। कट का कटना सामान्य धातु होगा और कटवाना व्युत्पन्न धातु होगा। दिल, दिलवा, तो दिलवाना, करवाना, खिलवाना, धुलवाना, आना आ रहा है सब में, देख रहे हैं ना, ये होता है व्युत्पन्न धातु। और लास्ट है हमारा यौगिक धातु। तो यौगिक धातु को क्रिया में से प्रत्यय हटाकर बनाया जाता है, मतलब प्रत्यय को हटा दिया जाएगा। यौगिक धातु में से को क्रिया में से प्रत्यय को हटा करके बनाया जाता है। जैसे पढ़ना से पढ़ा बन गया, यह है सामान्य धातु पढ़ना, अब इसमें से ना हटा दिए, अब बन गया पढ़ा, आ आ गया सब में। लिखना से लिखा, खाना से खिलाया या खिलाई, समझ रहे हैं ना बात को। तो चारों में क्या डिफरेंस है? मूल धातु एकदम अकेले रहेगा, छोटा सा रहेगा, सामान्य धातु में ना लग जाएगा, व्युत्पन्न धातु में आना हो जाएगा, और यौगिक धातु में ना हट करके आ या ई बन जाएगा। तो यही हो गया हमारा धातु और धातु के प्रकार। तो विश्वास है कि आप लोग धातु समझ गए होंगे, क्योंकि धातु रूप कितना लोग समझते हैं, धातु रूप होता क्या है। जैसे कहा जाता है पढ़ना का धातु रूप बताइए, तो सोचते हैं भाई धातु रूप क्या होता है, तो बस वही पट कर दो यार, हो गया काम खत्म।
चलिए अब क्रिया के भेद हम जब जानते हैं तो क्रिया दो प्रकार के होते हैं। जैसे कि इंग्लिश में आप लोग पढ़ते हैं ना कि अकर्मक क्रिया, सकर्मक क्रिया, जैसे transitive verb, intransitive verb. Transitive verb मतलब सकर्मक क्रिया और इंट्रांजिटिव वर्ब मतलब अकर्मक क्रिया। जब इंग्लिश ग्रामर का सीरीज चलेगा तो सब ही आएगा। जैसा कि मैं अभी क्या आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ, अभी मैं आप लोगों को हिंदी व्याकरण, फिर आपको संस्कृत व्याकरण, फिर आपको इंग्लिश ग्रामर, मतलब तीनों मिलेगा आपको, टेंशन नहीं लेना है। आज भी इस, इस चैनल पे यही तो है कि आपको धीरे धीरे इतने ज़्यादा कंटेंट इस पे हो जाएंगे कि आप मतलब दिन रात पढ़ेंगे तो भी समाप्त नहीं होगा, क्योंकि अभी चैनल को दो महीना बना हुआ हुआ है और दो महीने में करीब करीब हमने दो सौ से ऊपर वीडियो अपलोड कर दिया है। तो सोच लीजिए कि हर महीने कम से कम सौ वीडियो अपलोड हो रहा है, तो आने वाले एक साल के बाद बारह सौ, चौदह सौ, पंद्रह सौ, नहीं हर साल बारह सौ, पंद्रह सौ वीडियो अपलोड हो जाएगा। तो एक नए चैनल के लिए बहुत बड़ा टॉपिक होता है कि हर टॉपिक को काफ़ी अच्छे से सजा सजा कर लाना। इसलिए आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ही लीजिए, क्योंकि आपके लिए हमेशा ये यूजफुल रहेगा। चलिए अब समझते हैं अकर्मक क्रिया और सकर्मक क्रिया के बारे में। देखिए कई जगह या कई पुस्तकों में या कई जगह आप लोग पढ़ते होंगे, पहले सकर्मक लोग पढ़ते हैं फिर लोग अकर्मक पढ़ते हैं, तो उससे टेंशन नहीं लेना है। एक ही चीज़ है, पहले अकर्मक पढ़िए सकर्मक पढ़िए, बात वही है। तो अकर्मक, अकर्मक क्रिया का उसका नाम में ही उसका डेफिनेशन है, अकर्म, बिना कर्म का, यानी वह क्रिया जो बिना कर्म के हो। तो कर्मक क्रिया का अर्थ होता है कर्म के बिना या कर्म रहित। कर्म एक होता है देखिए रहित, रहित मतलब होता है जो नहीं होता है, आ एक होता है सहित मतलब जो होता है। तो कर्म रहित लिखे इसका अर्थ है कि कर्म नहीं है, आ कर्म सहित लिखे इसका अर्थ है कि कर्म है। तो अकर्मक क्रिया का अर्थ होता है कर्म के बिना या कर्म रहित। जिन क्रियाओं को कर्म की जरूरत नहीं पड़ती या जो क्रिया प्रश्न पूछने पर कोई उत्तर नहीं देती उसे अकर्मक क्रिया कहते हैं। जैसे कि तैरना, कूदना, सोना, ठहरना, जीना, बरसना, रोना, चमकना, हंसता, कूदना आदि। देखिए इस एग्जाम्पल से आप क्लियर नहीं कर पाएंगे कि यह अकर्मक है कि सकर्मक, क्योंकि अकर्मक सकर्मक लगभग दोनों में एक ही जैसा आता है। लेकिन उदाहरण जब वाक्य के जैसा आप देखेंगे ना तो इससे आप समझ जाएंगे। जैसे वह चढ़ता है, तो वह चढ़ता है, किस पर चढ़ता है, कहाँ चढ़ता है, कोई पता नहीं है, कर्म तो है ही नहीं, बस चढ़ता है, तो ये है अकर्मक। वे हंसते हैं, वे कब हंसते हैं, कहाँ हंसते हैं, क्यों हंसते हैं, कोई मतलब कर्म नहीं है, बस हंसते हैं। नीता खा रही है, नीता क्या खा रही है पता है आपको? नहीं पता है। तो यहाँ पे खाना क्या हो गया, कर्मक क्रिया हो गया। पक्षी उड़ रहे हैं, तो कहाँ उड़ रहे हैं ये भी आपको पता नहीं है। तो ये सब अकर्मक क्रिया होता है, मतलब कि जिसमें कर्म ना हो। बच्चा रो रहा है, क्यों रो रहा है भाई, कहाँ रो रहा है, है? कुछ भी पता नहीं है। तो ये सारे अकर्मक क्रिया है। अब आता है आपका सकर्मक, ठीक इसका उल्टा।
तो सकर्मक क्रिया का अर्थ होता है कर्म के साथ या कर्म सहित, मतलब जिसमें कर्म हो उसको कर्म सहित बोलते हैं। अभी बताए ना ऊपर, जिस क्रिया का प्रभाव कर्ता पर न पड़कर कर्म पर पड़ता है उसे सकर्मक क्रिया कहते हैं। मतलब सिंपल भाषा में यह भी बोल सकते हैं कि जिन वाक्यों में क्रिया के साथ कर्म हो वो सकर्मक क्रिया होता है। या ऐसे भी डिफिनीशन दे सकते हैं कि जिस क्रिया का प्रभाव कर्ता पर न पड़कर कर्म पर पड़ता है उसे सकर्मक क्रिया कहते हैं। जैसे वह चढ़ाई चढ़ता है, तो वह चढ़ता तो है लेकिन क्या चढ़ता है, तो चढ़ाई चढ़ता है, तो चढ़ाई कर्म हो गया और चढ़ना क्रिया हो गया। तो अब यहां पे जो ये क्रिया होगा, ये क्रिया आपका सकर्मक क्रिया होगा। मैं खुशी से हंसता हूं, तो मैं हंसता तो हूं, क्रिया तो कर रहा हूं, कैसे? खुशी के साथ। तो ये आपका हंसना जो हो गया वो सकर्मक क्रिया हो गया। यहाँ पे खुशी मतलब ऑन द फीलिंग वाली खुशी की बात हो रही है, कोई लड़की की बात नहीं कर रहे हैं हम। नीता खाना खा रही है, नीता खा तो रही है, क्या खा रही है भाई? खाना खा रही है, खाना कर्म हो गया, तो यहाँ पे खाना क्या हो गया? सकर्मक क्रिया हो गया। उसी तरह जोरों से कर्म है और रोना सकर्मक क्रिया, चोट कर्म है और रोना सकर्मक क्रिया है। तो आई होप कि आप लोग समझ गए होंगे क्रिया के भेद, कि अकर्मक क्रिया, सकर्मक क्रिया और दोनों में क्या डिफरेंस होता है। ठीक है, अब आइए थोड़ा ये जान लेते हैं कि सकर्मक क्रिया के भेद। सकर्मक क्रिया के तीन भेद होते हैं। कितने भेद होते हैं? तीन भेद होते हैं। अकर्मक के तो नहीं होते हैं, लेकिन सकर्मक के तीन भेद होते हैं। इसको भी आप जान लीजिए क्योंकि ये आपके लिए नया है। देखिए आप लोग क्रिया बहुत बार पढ़े होंगे, बस इतना ही लोग पढ़ते हैं क्रिया क्या है, और क्रिया दो प्रकार के होते हैं, काम खत्म। मैंने आपको धातु भी बताया कुछ नया जोड़ करके, और साथ ही मैंने ये भी बता रहा हूँ कि सकर्मक क्रिया के भी भेद होते हैं, तो उसको भी आप जान लीजिए। इसके अलावा भी मैं कुछ नया नया चीज़ अभी बताने वाला हूँ, अभी खत्म नहीं होने वाला है ये। आज मैं क्रिया का पूरा मतलब संपूर्ण ज्ञान लेकर आया हूँ, इससे ज़्यादा कुछ आपको कहीं मिलने वाला अब नहीं है। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबाइए और लोगों से भी सब्सक्राइब करवाइए। तो एक नंबर है एक कर्मक क्रिया, एक कर्मक क्रिया, और दूसरा है द्विकर्मक क्रिया, तीसरा है अपूर्ण क्रिया। देखिए एक कर्मक जिसमें एक कर्म हो वो एक कर्मक क्रिया है। द्विकर्मक जिसमें दो कर्म हो द्विकर्मक क्रिया है। अपूर्ण क्रिया मतलब क्रिया तो हुआ है लेकिन पूरा पूरा नहीं हुआ है, मतलब उससे ये पता नहीं चल रहा है कि क्रिया पूरा हो, नहीं हुआ है। अब आइए तीनों का डिफिनीशन देख लेते हैं। पूर्ण एक कर्मक क्रिया, जिस क्रिया के केवल एक कर्म के पूरे होने का पता चलता है, मतलब क्रिया है और उसके साथ एक ही कर, कर्म है, तो वो कहलाएगा एक कर्मक क्रिया। और क्रिया मतलब क्रिया के साथ एक ही कर्म हो और वाक्य भी पूरा हो गया है तो वो एक पूर्ण एक कर्म एक कर्मक क्रिया है।
जैसे कि वह रोटी खाता है तो खाता है क्रिया है, इसके साथ एक ही कर्म है रोटी, और वाक्य भी पूरा हो गया। श्याम टीवी देख रहा है तो देख रहा है यानी यहाँ पे कर्म है टीवी, और क्रिया है देखना, और वाक्य भी पूरा हो रहा है। तो यहाँ पे जो ये देखना है वो एकक कर्म क्रिया है, ठीक है। और उसी तरह नौकर झाड़ू लगा रही है तो झाड़ू आपका कर्म हो गया और लगाना क्रिया हो गया, तो ये आपका एक कर्मक क्रिया हुआ। लेकिन चलेंगे पूर्ण द्विकर्मक क्रिया, मतलब क्रिया होगी उसके साथ दो कर्म होंगे। द्विकर्मक का अर्थ होता है दो कर्म वाला या दो कर्म सहित, मतलब सहित का अर्थ भी समझ आए ना, साथ, दो कर्म के साथ हो। तो जिस क्रिया के साथ दो कर्मों के पूर्ण होने का पता चलता है उसे द्विकर्मक क्रिया कहते हैं। इसमें पहला कर्म प्राणीवाचक होता है, यानी पहला जो कर्म होगा वो कोई प्राणी होगा, कोई सजीव होगा, और दूसरा कर्म निर्जीव होता है। ये देखिए पहचान भी है, पहला कर्म होगा सजीव और दूसरा होगा निर्जीव। सजीव निर्जीव पढ़े हैं ना आप लोग बायोलॉजी में, तो इतना तो आप लोग जानते ही होंगे। चलिए, जैसे सोहन ने गुरु जी को प्रणाम किया, ध्यान दीजिएगा, सोहन ने गुरुजी, तो गुरुजी क्या है? कर्म है। गुरुजी एक प्राणीवाचक है, सजीव है। कोई भी गुरुजी जिंदे ना होते हैं जी, मरे हुए को थोड़े ना कोई प्रणाम या कुछ करता है। तो यहाँ पे गुरुजी है कर्म, पहले कर्म। प्रणाम, प्रणाम जो हो गया दूसरा कर्म हो गया, लेकिन प्रणाम कोई सजीव नहीं, निर्जीव होता है। और किया यानी करना, ये क्रिया, तो यहाँ पे जो ये क्रिया यानी क्रिया जो है ये पूर्ण द्विकर्मक क्रिया है। क्यों? क्योंकि इसके साथ दो कर्म है, गुरुजी और प्रणाम, ठीक है ना। अगर एक इसमें से अगर हटा दिया जाए परिणाम तो पढ़िए तो सोहन ने गुरुजी को किया, क्या किया भाई? कुछ पता नहीं चल रहा, वाक्य पूरा नहीं हो रहा है ना। तो जिस वाक्य में क्रिया हो उसके साथ दो कर्म हो तो उसको कहेंगे पूर्ण द्विकर्मक क्रिया, और ये होता है सकर्मक क्रिया का दूसरा भेद। दूसरा एग्जाम्पल है, नर्स रोगी को दवा पिलाती है, तो यहाँ पे रोगी है तो कोई भी रोगी सजीव होता है और दवा जो है निर्जीव है, तो पिलाना यहाँ पे क्या होगा? द्वि, पूर्ण द्विकर्मक क्रिया। श्याम अपने भाई के साथ टीवी देख रहा है, श्याम अपने भाई के साथ टीवी देख रहा है, तो श्याम जो है अपने भाई, तो उसका भाई सजीव है और टीवी क्या है? निर्जीव है, और देखना यहाँ पे पूर्ण द्विकर्मक क्रिया होगा। उसी तरह नौकर फिनाइल से पोछा लगा रहा है, तो फिनाइल पोछा, तो बस सिंपल है, समझ गए होंगे। अब आइए लास्ट इसका है अपूर्ण क्रिया।
जब क्रिया के होते हुए तथा क्रिया और कर्म के रहते हुए भी अकर्मक और सकर्मक क्रिया स्पष्ट अर्थ न दे, मतलब क्रिया है, कर्म है, सब है, फिर भी स्पष्ट अर्थ नहीं निकल रहा है, तब कहेंगे अपूर्ण क्रिया है। सारा चीज होने के बाद भी अगर अर्थ क्लियर क्लियर नहीं निकल पा रहा है तो वह अपूर्ण क्रिया है। इनके अर्थों को पूरा करने के लिए जिन शब्दों का प्रयोग किया जाता है उसे पूरक कहते हैं। इसे याद कर लीजिएगा, पूरक क्या होता है कि अपूर्ण क्रिया में जिन शब्दों का प्रयोग करके क्रिया का मतलब वाक्य का पूरा अर्थ निकल जाए, उसके बाद मतलब उसका प्रयोग होता है तो उसका अर्थ निकल जाता है, तो वो होता है पूरक। लेकिन जब तक अपूर्ण क्रिया है उसका अर्थ नहीं निकलेगा। जैसे महात्मा गांधी थे, अब भाई महात्मा गांधी थे, क्या थे भाई, कुछ पता नहीं चल रहा है ना, तो यहाँ पे कहेंगे महात्मा गांधी राष्ट्रपिता थे। ओ राष्ट्रपिता, तो राष्ट्रपिता पूरक हो जाएगा। क्या हो जाएगा? पूरक हो जाएगा। तुम हो, कोई अर्थ नहीं निकल रहा है, क्या हो तुम भाई, तो तुम बुद्धिमान हो, तो बुद्धिमान पूरक हो जाएगा। समझ रहे हैं ना बात को? यह अर्थ पूरा कर रहा है और इधर अर्थ पूरा नहीं है, तो यह पूर्ण क्रिया। महात्मा गांधी थे, तुम हो, मैं अगले वर्ष बन जाऊंगा, क्या बन जाऊंगा, तो मैं अगले वर्ष अध्यापक बन जाऊंगा। समझ रहे हैं ना, क्योंकि Ctet की तैयारी कर रहा हूं, Ctet निकलेगा तो चांस आया तो अगले साल मैं अध्यापक बन जाऊंगा। चार नंबर है जवाहरलाल नेहरू भारत के थे, क्या थे भाई, तो जवाहरलाल नेहरू भारत के प्रधानमंत्री थे। तो यहाँ पे राष्ट्रपिता, बुद्धिमान, अध्यापक, प्रधानमंत्री, ये पूरक है। क्या है? पूरक है। और ये सब जो आप चार वाक्य देख रहे हैं ये अपूर्ण क्रिया है इसमें। तो बस ये है क्रिया और क्रिया के प्रकार। अब आपके मन में एक सवाल पैदा होता होगा कि यहीं पे क्रिया समाप्त हो गया, कुछ ऐसे भी क्रिया हैं जिनके बारे में आप लोग पढ़े होंगे और वो आपके दिमाग में अगर होगा तो लगेगा भाई वो क्रिया कहाँ चला गया। तो आप लोग घबराइए मत, अभी क्रिया समाप्त नहीं हुआ है, अभी क्रिया हमें पढ़ना है। जैसे सहायक क्रिया, प्रेरणार्थक क्रिया, ये भी तो क्रिया है ना, ये सब क्या हुए। तो इसका अगर आपको चाहिए कि इसको भी आप जानना चाहते हैं तो नेक्स्ट वीडियो में इसका हम आपको प्रोवाइड करेंगे। तो आज के लिए इतना ही। Thanks for watching this video.